Hello dear students, welcome to AEC plus powered by Advance Engineering Classes. तो चलिए आज हम शुरू करते हैं सर्ड्स एंड इंडाइसिस का पार्ट टू। हमने कल लास्ट क्लास में सर्ड्स एंड इंडाइसिस के विषय में पढ़ा था और कुछ रूल्स वहां डिस्कस किए थे। उन्हीं रूल्स को आगे बढ़ाना है और कुछ क्वेश्चंस और हमें देखने हैं। तो चलिए करते हैं हम शुरुआत, चलते हैं आगे की तरफ। आज आपके सामने है बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस, तो देखते हैं जरा सॉल्व किए जाएं क्या होने वाले हैं। ये क्वेश्चन है root thirty two minus root one twenty eight plus root fifty. तो सबसे पहले बात ये की जाए कि ये सॉल्व होता कैसे है भाई, करना क्या होगा। हम इसको माइनस तो कर लेते, प्लस भी कर लेते, लेकिन फिर दिक्कत क्या है, क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि सबसे पहले हमें यहां पर क्या करना पड़ेगा, चेक ये करना होगा क्या कोई परफेक्ट स्क्वायर है नहीं। परफेक्ट स्क्वायर यदि नहीं मिला तो कुछ ना कुछ वैल्यू तो क्या होगी, पेयरिंग करके बाहर आएगी। तो कैसे सर किया क्या जाए, फैक्टर निकाले जाएं। किसके फैक्टर निकालें, 32 के फैक्टर निकालो पहले, 32 के फैक्टर निकाले जाएं। क्या किया जाए, किससे डिवाइड हो जाएगा, कर दो डिवाइड फटाफट। 2 से कितना 16, फिर 2 से 8, then 2 4, 2 से 2 एंड 2 से 1, यही आएगा। अब यहां पर जो 32 था इसे मैं 1 2 3 4 5, पांच बार हमें 2 मिल रहा है, मिल रहा है ना, 5 टाइम्स 2 मिल रहा है। तो सर यदि पेयरिंग की जाए तो एक पेयर, दो पेयर, दो तो पेयर बन जाएंगे, मतलब 2 बाहर आ जाएगा। कितने बार आ जाएगा, एक बार एक पेयर से, दूसरे बार दूसरे पेयर से, और अंदर कौन बचेगा, ये एक अंदर बच जाएगा क्योंकि इसका पेयर कंप्लीट नहीं है। यही होने वाला है। चलो तो इसको क्या करें, रिप्लेस कर दें, रिप्लेस कर दिया जाए। यहां पर क्या लिख सकते हैं हम, हम लिख सकते हैं सर फोर रूट टू लिख सकते हैं, माइनस फिर 128 का क्या किया जाए भाई, 128 को भी क्या करना पड़ेगा, हमें फैक्टराइज करना पड़ेगा। अब 128 को यदि मैं फैक्टराइज करूं तो देखिए क्या होने वाला है। 128 को फैक्टराइज करते हैं, 128 2 से डिवाइड किया कितना, 6 4, फिर 2 से 3 2, फिर 2 से 1 6, 2 से कितना 8, then 4, then 2, then 1, यही होगा। और क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा भाई, पेयर्स बनाते जाओ, एक पेयर, ये दूसरा पेयर, ये तीसरा पेयर, एक बार जो 2 है वो एक्स्ट्रा है, तो क्या होगा, रिमेनिंग बचेगा, कहां बचेगा, रूट के अंदर। तो ये क्या आ जाएगा 2 2 2, तो मतलब 2 इंटू टू इंटू टू यही बन रहा है, और रूट के अंदर बच रहा है कौन, 2। तो क्या लिख पाऊंगा मैं इसको, 2 इंटू टू इंटू टू क्या हो जाएगा, एट रूट टू। तो क्या बन जाएगा ये, ये हमें मिल गया एट रूट टू, यहां से मिल जाएगा एट रूट टू प्लस।
सर 50 को क्या लिख दूं मैं? भाई 50 के लिए फिर यही प्रोसेस लगानी पड़ेगी। क्या कर सकते हैं, फिर मैं आपको कुछ शॉर्ट बताता हूं क्या कर सकते हैं, ठीक है ना। तो पहले एक बार इसको वैल्यू बनाया जाए, 50 का क्या आएगा, देखो 2 से 25, देन क्या किया जाए, 5 से 5 और 5 से 1, यही होने वाला है। तो चलिए इसको क्या लिख दूं मैं, इसका तो पेयर बन गया सर, ये तो बाहर आ जाएगा और अंदर कौन बचेगा, रूट टू, यही बच रहा है। अब क्या कर सकते हैं, यहां पर कुछ नेक्स्ट स्टेप क्या पॉसिबल है सर, पॉसिबल तो है क्या, रूट टू, यहां भी रूट टू और यहां भी रूट टू। क्या कर सकते हैं, कॉमन ले लो, रूट टू क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। कौन बचेगा, यहां बच रहा है फोर, then eight, then five, यही बचेगा, ये बच रहा है। अब क्या कर सकते हैं हम, अब क्या किया जाए भाई, प्लस प्लस वाली जो वैल्यूज हैं इनको क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, तो ऐड कर लो, प्लस प्लस वाली वैल्यू ऐड हो जाएगी, तो फाइव प्लस फोर कितना हो जाएगा, नाइन, माइनस क्या बचेगा, एट, नाइन माइनस एट क्या आ जाएगा, वन, मतलब कुल मिलाकर हमारे पास आंसर क्या बचना है, रूट टू। क्या बचेगा, रूट टू। सिंपल है। अब बात करते हैं हम किसकी, कि जो फैक्टर किए थे वो ना करने हो और बिना फैक्टर किए कुछ आंसर बन जाए। तो देखिए क्या लॉजिक है, लगाएं लॉजिक। देखो क्या करो आप, इस 32 को दो पार्ट में तोड़ दो, लेकिन ऐसे तोड़ना कि क्या हो जाए, हमें बनाना है बेस 2, तो एक हो जाए 2 और किसमें इंटू कर दूं कि 32 आ जाए 16 में, ऐसा तो 16 में इंटू करना है, 16 का रूट निकालेंगे तो क्या आएगा, 4, बाहर आ गया। 128 के दो हिस्से करो, एक 2 आ जाएगा और दूसरा क्या आ जाएगा 64, 64 को बाहर लाएंगे तो क्या आएगा 8। 50 के दो टुकड़े करो तो क्या होगा, एक हो जाएगा 2 और दूसरा क्या आएगा 25, 25 को बाहर लाएंगे तो क्या आएगा 5। ठीक था, तोड़ पाएंगे। चलिए चलें आगे, देखते हैं नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किया जाए, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। सिंपल सा, हाँ बहुत सिंपल सा है। देखिए क्या लिखा है, 2 और लगा है क्यूब रूट, कौन सा रूट है ये, क्यूब रूट। क्या लिखा है, 40 माइनस, फिर है 4 और हमें दिया है क्यूब रूट 320, यही था। देन दिया है आपको 3 और फिर क्यूब रूट और लिखा है 625। देन नेक्स्ट है माइनस 3 और क्यूब रूट 5, यही था। चलो आप मुझे एक बात बताइए, यहां पर यदि मैं क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा तो क्या कभी इस 5 को हम बाहर ला पाएंगे? नहीं ला पाएंगे सर, नहीं आ सकता।
फिर क्या कर सकते हैं, 625 का कुछ हो सकता है क्या, क्या कुछ 320 का कुछ हो सकता है क्या, क्या 40 का कुछ पॉसिबल है क्या? तो चलो देखते हैं क्या हो सकता है। सर 40 का क्या कर सकते हैं भाई, यदि मैं 40 के लिए फैक्टर निकालूं तो क्या आएगा, 2 से डिवाइड किया 20, फिर 2 से किया 10, फिर 2 से किया 5, देन 5 से किया 1। अब एक चीज का विशेष ध्यान रखना, यहां पर क्या चल रहा है, क्यूब रूट चल रहा है, और क्यूब रूट चलेगा तो जो आपके स्लॉट बनेंगे वो तीन तीन के बनेंगे, तो दो बाहर आ जाएगा, अंदर कौन बचेगा, रूट फाइव। कौन बच रहा है, यहां बन रहा है हमारे पास टू तो ऑलरेडी था, एक बार और कौन आ जाएगा, टू आ जाएगा, और बचेगा कौन, फाइव। ये ठीक था कुछ माइनस। अब यहां आप समझ पा रहे हो कि यदि मैं फोर्टी के दो टुकड़े करूं, एक पांच ले लूं तो बचा हुआ आठ आएगा और आठ का क्यूब रूट दो आएगा, ठीक है ना। यहां यदि मैं इसके दो टुकड़े करूं तो क्या बनेगा, देखो यदि पांच को अलग कर लिया जाए तो एक तो पांच हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा, देखो दूसरा वाला पेयर क्या बनेगा, चौसठ, क्या बन जाएगा, सिक्सटी फोर बनेगा। सर कैसे पता चला, फाइव इंटू सिक्सटी फोर क्या हो जाएगा, थ्री ट्वेंटी। भाई एक पार्ट फाइव ले लिया तो फाइव से डिवाइड लगाओ इसको, पांच इंटू छह तीस और पांच इंटू चार बीस। दूसरा पार्ट क्या आएगा, सिक्सटी फोर, लेकिन सिक्सटी फोर से बाहर क्या आएगा, सिक्सटी फोर किसका क्यूब है, किसका है, फोर का, चार इंटू चार सोलह इंटू चार चौसठ, यही होता है। तो क्या होगा, एक फोर तो ऑलरेडी था, एक फोर और आ जाएगा, और अंदर कौन बचेगा, अंदर बचेगा फाइव प्लस थ्री। अब इसमें भी हमें क्या चाहिए, एक पार्ट बना दिया हमने फाइव, दूसरा क्या होगा, दूसरा होगा इस पांच से भाग लगाओ, एक बार पांच, फिर एक बच रहा है, दो बार दस, पांच बार पच्चीस। दूसरा पार्ट क्या आएगा, एक सौ पच्चीस आएगा। एक सौ पच्चीस किसका क्यूब है, किसका है, पांच का, तो ये हो जाएगा आपका पांच, और यहां भी आ जाएगा पांच माइनस थ्री, और ये बच रहा है आपका क्यूब रूट फाइव। ये ठीक था। चलो आप क्या हिसाब लगा सकते हैं सर, पहले सबसे पहले तो इंटू कर लें, किसका, ये देखिए इनका इंटू हो सकता है आपस में, इनका इंटू कर सकते हैं हम, तो इनका इंटू कर लें सबसे पहले तो इंटू किया जाए। चलिए क्या आएगा, टू इंटू टू फोर, और क्यूब रूट में कौन है, फाइव, माइनस ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन, और क्यूब रूट में कौन है, फाइव, ये कितना हो जाएगा फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, और क्यूब रूट में कौन है, फाइव, माइनस ये कितना है थ्री, और क्यूब रूट में कितना है फाइव। यही था। अब क्या कर सकते हैं हम भाई, कॉमन ले लिया जाए, कॉमन ले सकते हैं। क्या कॉमन ले लें सर, हम कॉमन ले लें क्यूब रूट फाइव ले सकते हैं। अंदर कौन बचेगा, अंदर बचेगा फोर माइनस सिक्सटीन प्लस फिफ्टीन, और कौन है माइनस थ्री।
यही बचने वाला है। तो इसका क्या हिसाब बन सकता है, इनको जोड़ सकते हैं हम, कैसे कैसे जोड़ सकते हैं भाई? ये प्लस हो रहा है, देखो प्लस और प्लस कितना हो जाएगा, 19, प्लस का प्लस का 19 आएगा। फिर क्या कर सकते हैं, ये माइनस माइनस के नंबर अलग जुड़ जाएंगे, इनको जोड़ सकते हैं, क्या आएगा, 19 माइनस का। सर माइनस का क्यों? क्योंकि ये नंबर भी देखो नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, क्या होगा, माइनस आएगा। माइनस का 19 और प्लस का 19 क्या होगा, खत्म। वन बनाएगा या जीरो, वन बनेगा या जीरो, क्या बनेगा सर? जब माइनस करते हैं तो जीरो बचता है, तो यहां पर बच रहा है क्यूब रूट फाइव और इनटू में आ रहा है जीरो, सब कुछ क्या हो जाएगा, जीरो। आंसर भी क्या आएगा, जीरो। चलिए चले आगे, सिंपल है, बना पाएंगे, चलते हैं आगे। देखा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए जरा इसको सॉल्व किया जाए। क्या कह रहा है आपका क्वेश्चन? कह रहा है 72 इंटू 363 इंटू 175, यही चल रहा है। और अपॉन में आपसे कहा गया है कितना, 32 इंटू 147 इंटू 252, यही था। चलो क्या किया जाए सर, कैसे करेंगे इसको सॉल्व, तो देखते हैं चलो कैसे सॉल्व होगा। देखिए आपको मैंने एक रूल पढ़ाया था, क्या रूल पढ़ाया था, ध्यान देना। आपने एक रूल पढ़ा था कि सर यदि क्या हो, m की पावर a लगी हो और इनटू में n की पावर भी a लगी हो, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं m इंटू एन की होल पावर a लिख सकते हैं। सर एक और रूल पढ़ा था हमने, क्या पढ़ा था, सुनो। यदि मैं आपसे ये कह दूं, चलिए पहले इतना इतना सुलझाते फिर मैं अगले स्टेप पर ले जाता हूं, वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। सुनिए जरा, सबसे पहले क्या हुआ, 72 लिखा है और रूट लगा है, लगा है ना, यहां पर भाई रूट लगा है और कितना लिखा है, 72। आप मुझे ये बताइए क्या मैं इसको 72 की पावर वन बाय टू लिख सकता हूं, लिख सकता हूं या नहीं? कल ही बताया था, रूट 72 को क्या लिख सकता हूं, 72 की पावर वन बाय टू लिखा जा सकता है, लिख सकते हैं सर। तो क्या मैं वन सिक्सटी, थ्री सिक्सटी थ्री को थ्री सिक्सटी थ्री की पावर वन बाय टू लिख सकता हूं, लिख सकते हैं। इसको 175 को क्या लिख सकते हैं, पावर वन बाय टू लिख सकते हैं। तीनों की पावर कैसी है, सेम है, सेम है तीनों की पावर। तो क्या हम इसके बेस का इंटू नहीं कर सकते? कर सकते हैं सर। ये डिवाइड में देखो इनका भी पावर सेम है, तो क्या कर सकते हैं, इंटू कर सकते हैं। और ये ऊपर और नीचे, मतलब ये क्या चल रहा है, डिवाइड में लिखा है, तो इनका क्या होगा, एक साथ लिख सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। तो यहां से हम लिख सकते हैं इसको 72 इंटू थ्री सिक्सटी थ्री into one seventy five upon कितना? Thirty two into one forty seven into two fifty two और पूरे की होल पावर कितनी लगा दूँ? वन बाय टू। ये ठीक था? चलो देखो कुछ कैंसिल हो रहा है क्या? कुछ कट जाएगा? देखा जाए कट रहा है क्या कुछ? सेवन से टू टाइम वन टाइम, सेवन से कितना होगा? कट जाएगा। और कुछ कैंसिल हो रहा है क्या? एट से और कोई चीज कट रही है क्या? कुछ और कैंसिल हो पाएगा? देखो जरा कुछ कट रहा है। तीन से काट दिया जाए, तीन से एक बार तीन, दो बार छह और एक बार तीन, और तीन से हाँ, आठ बार चौबीस और चार बार बारह। कुछ और कटेगा क्या? देखो कोई और व्यवस्था। हाँ सर, तीन से तीन बार नौ, सात बार इक्कीस। कोई और व्यवस्था है क्या? तीन से दो बार छह और आठ बार चौबीस। और कुछ कटेगा? और कुछ कट रहा है क्या? नहीं। ठीक है, चलें आगे, आगे बढ़ते हैं। ऊपर क्या बचा है हमारे पास? ऊपर बचा है sir one two one into five, और नीचे क्या बचा है हमारे पास? सात इंटू चार, अट्ठाईस इंटू अट्ठाईस, यही बचा है। पावर चल रही है वन बाई टू, यही था। चलो बढ़े आगे। वन टू वन मतलब ग्यारह का स्क्वायर और पच्चीस मतलब पांच का स्क्वायर, यही होगा। ये हो जाएगा ग्यारह का स्क्वायर, ये हो जाएगा पांच का स्क्वायर होगा, अपॉन क्या लिखा है? अट्ठाईस का स्क्वायर, यही था। और होल पावर चल रही है वन बाई टू। तो यहां पर हम लिख सकते हैं eleven into five upon twenty eight और इस पूरे का होल पावर टू और power one by two. Two से टू खत्म, क्या आ जाएगा? Fifty five upon twenty eight. क्या आंसर बनने वाला है? Fifty five upon twenty eight. तो हम कोशिश करते तो यही खत्म करके डायरेक्ट रूट लिख देते, तब भी आंसर वही होता। क्यों? निकलना तो रूट ही था ना। पावर वन बाई टू का मतलब क्या होता है? Square root. तो Square root तो बनाना ही है, तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए चलें आगे, देखिए जरा इसको सिंप्लीफाई किया जाए क्या आएगा। बहुत ध्यान से सॉल्व करने की कोशिश की जाए इसको, क्या बनने वाला है? 16 की power three by two plus sixteen की पावर माइनस थ्री बाई टू। तो देखिए क्या होगा सर, कर क्या सकते हैं ये बताइए भाई। यहां तो प्लस लगा है, यहाँ पर आ, देखा जाए कि बीच में इनटू यदि लगा होता तो बेस सेम होते और पावर ऐड हो जाती, लेकिन यहाँ पर कोई व्यवस्था थी नहीं। क्यों क्यों नहीं थी? क्योंकि बीच में प्लस है। तो सर 16 का क्या किया जाए? भाई यदि मैं आपसे कह दूँ आप 16 के फैक्टर लिखो तो आप क्या लिखोगे? 2 से 8 टाइम, फिर 2 से 4 टाइम, 2 से 2 टाइम और 2 से 1। मतलब कितने बार आ रहा है टोटल? 4 बार। तो हम लिख सकते हैं इसको 2 की पावर 4 लिख सकते हैं। तो इसको क्या लिख दूं मैं? 2 की पावर 4 और एक और पावर चल रही है, कितनी चल रही है देखिए 3/2, यही था प्लस 16 को क्या लिख सकते हैं? 2 की पावर 4 और एक और पावर चल रही है कितनी? 3/2, ये ठीक था। चलो आगे बढ़ें। अब यहां पर एक पावर जो है वो ब्रैकेट के बाहर है और दूसरी अंदर है, तो इन दोनों का क्या होगा? मल्टीप्लाई होगा। तो क्या बन जाएगा? 2 की पावर 4 इंटू थ्री बाई टू बनेगा, प्लस ये कितना हो जाएगा? 2 की power 4 into minus three by two, यही बनना है, यही आएगा। चलो बढ़ें आगे। अब देखो ये 2 से 2 ये खत्म, 2 से 2 ये खत्म, ये कितना हो जाएगा? 2 की पावर 6 और ये कितना हो जाएगा? 2 की पावर कितना बन रहा है? 2 प्लस थ्री सिक्स, लेकिन माइनस का, यही बनेगा। चलो बढ़ें आगे, आगे बढ़ते हैं। अब क्या होगा? 2 की पावर 6, 2 की पावर 6 कितना होता है सर? 2 की पावर 6 होता है, 2 का इंटू कर लें, देखो 1 2 3 4 बार तो ये लिखा है, 5 और 6 गुणा कर लो, 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 दूनी 32 दूनी 64, यही बनता है सर। 64 बनेगा, 64 बनेगा। तो इसको या तो हम क्या कर सकते हैं अब, या तो ऐसा कर सकते हैं, देखिए क्या बनाया जा सकता है सर। सबसे पहले बात की जाए क्या बनाएं, तो ये बन सकता है 2 की पावर 6 प्लस इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉइंट टू की पावर 6, ये हमने सीखा था, याद है आपको, ये बना था। क्यों? पावर माइनस होती है तो अपना काम नहीं कर सकती, उसको पहले प्लस में बदलना पड़ेगा। प्लस में कैसे बदलते हैं? इनवर्स करके, तो हमने कर दिया इनवर्स, ठीक है ना। चलें आगे, चलो आप क्या कर सकते हैं, देखिए आप क्या करें सर, ये हो जाएगा 64 और ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्सटी फोर। अब हम चाहें तो इनको ऐड कर सकते हैं, लेकिन आ, हम कोशिश ये करेंगे कि जो आंसर होगा वो इस फॉर्मेट में मिलने वाला है हमें, ठीक है ना। चलिए, और यदि नहीं मिला तो, तो इसको ऐड करके सिंप्लीफाई करके बता देंगे, ठीक है ना। चलो चलें आगे, देखिए जरा इसको बनाइए, सिंपल है। एन की वैल्यू पूछी है, एन कहाँ है? एन ये रहा, ये पूछा है आपसे क्या होगा। तो देखिए जरा बनाने की कोशिश की जाए क्या आएगा, एन की वैल्यू बनाई जाए।
आ गया? चलो देखें, देखो। चलो क्या करना है सर, ये लिखा है 27 की पावर टू बाय थ्री और इंटू एटी वन की पावर वन बाय टू और यहां चल रहा है थ्री की पावर एन। हमें जो वैल्यू निकालनी है उसका बेस है, इस एन का बेस क्या चल रहा है थ्री, तो बाकी बची हुई संख्याओं को भी क्या किया जाए, थ्री के बेस में कन्वर्ट किया जाए। सर 27 टू की पावर थ्री होता है, टू का थ्री की पावर थ्री होता है, किसका क्यूब होता है, थ्री का, इंटू क्या करना है हमें, two by three into eighty one क्या होता है सर, थ्री का इंटू करो, तीन इंटू तीन, तीन इंटू तीन नौ, नौ इंटू तीन सत्ताईस, सत्ताईस इंटू तीन इक्यासी, क्या बन जाता है थ्री की पावर फोर, मतलब नाइन का स्क्वायर, और एक और पावर क्या चल रही है वन बाई टू, बराबर क्या हो जाएगा थ्री की पावर एन। अब यहां पर यदि हम देखें तो कुछ वैल्यूज देखिए कैंसिल हो जाएंगी, कौन कैंसिल हो रहा है, ये थ्री खत्म और ये टू से टू टाइम, ये क्या बन जाएगा आपका सर, ये बन जाएगा हमारा थ्री की पावर टू इंटू ये क्या बन जाएगा थ्री की पावर टू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा थ्री की पावर एन बन रहा है। तो यहां से ये देखिए बेस सेम हुआ, बेस सेम होगा तो पावर क्या होगी, जुड़ जाएगी, जुड़ेगी बराबर थ्री की पावर एन। तो यहां से हो जाएगा थ्री की पावर फोर इक्वल्स टू थ्री की पावर एन। अब आप यदि बेस को कंपेयर कर दो तो देखो बेस सेम हो गया दोनों का, सेम होगा तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर, एन की वैल्यू क्या आ जाएगी चार। क्या बनने वाला है एन, एन बनने वाला है आपका फोर। तो चलिए चलें आगे, देखा जाए नेक्स्ट, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसको बनाने की कोशिश की जाए, क्या चाहता है ये, बहुत ध्यान से बनाना, पॉइंट है क्योंकि यहां पर लिखा है सर 31 की पावर 7.5, ये लिखा है 31 की पावर 7.5 डिवाइड बाय 31 की पावर, ये पॉइंट में लिखिए सर, ये फ्रैक्शन मजा नहीं आ रहा, इसको भी पॉइंट में कर दो, टू से डिवाइड लगाओ थ्री को क्या आएगा 1.5, ये थ्री बाय टू को क्या लिख दिया मैंने 1.5 इंटू थर्टी वन की पावर कितना माइनस थ्री बराबर अंडर रूट के अंदर लिखा है, क्या लिखा है अंडर रूट के अंदर देखिए रूट थर्टी वन, तो थर्टी वन और रूट का मतलब क्या होता है, रूट का मतलब होता है वन बाय टू, और बाहर पावर चल रही है क्या, एक्स लिख दे इसको एक्स। अब क्या किया जाए सर, हमने पढ़ा है बेस यदि सेम हो तो डिवाइड में पावर माइनस और इनटू में पावर प्लस हो जाती है, ठीक है।
क्या हो जाएगा देखो 7.5, ये डिवाइड है तो क्या होगा माइनस 1.5, ये क्या हो जाएगा इंटू है तो प्लस, लेकिन संख्या खुद ही माइनस की है, होगा यही होने वाला है। चलो बराबर क्या हो जाएगा 31 की power x into one x upon two, यही बनेगा। चलो इसको ऐड कर लें तो ये माइनस और माइनस जुड़ जाएंगे, कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव और थ्री कितना बन रहा है फोर पॉइंट फाइव, कितना बन जाएगा फोर पॉइंट फाइव। तो four point five seven point five से माइनस हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ये दोनों माइनस के हैं, तो थ्री प्लस वन पॉइंट फाइव कितना होगा फोर पॉइंट फाइव माइनस का, और माइनस का है तो प्लस से माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा थ्री, यही बच रहा है बराबर क्या हो जाएगा थर्टी वन की पावर एक्स बाई टू, यही बनना है। चलो तो यहां से यदि मैं कंपेयर करूं बेस का तो देखिए थर्टी वन और थर्टी वन, तो यहां पर थ्री इक्वल्स टू हो जाएगा एक्स अपॉन टू, तो x की पावर, x की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहां से हमें x की वैल्यू मिल जाएगी थ्री इंटू टू कितना सिक्स, x की वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्स आ जाएगी। यही होगा, सिंपल है, बना पाएंगे क्या हम, बताइए क्या हुआ, सिंपल है ना। चलिए चलें आगे, देखा जाए नेक्स्ट, इसे बनाया जाए कैसे बनेगा, देखिए जरा, कीजिए कोशिश, क्या आएगा, आया कुछ लग रहा है लॉजिक? चलो लगाया जाए, देखिए लग पा रहा है क्या कोई लॉजिक। हमसे कहा है कि भाई 64 की पावर है कितनी है टू बाय थ्री इंटू टू की पावर है minus two divide by eight की पावर है जीरो, और ब्रैकेट के बाहर कह रहा है हमसे कि पूरे सिस्टम की पावर है वन बाय टू, यही था। आप ये बताइए कि हम जो है इस 64 को क्या लिख सकते हैं सर, इसको 2 के पावर के फॉर्मेट में लिख सकते हैं या फिर 4 की पावर। तो यदि मैं आपसे कह रहा हूं कि 4 की पावर में लिख सकते हैं तो क्या लिख सकते हैं इसको, 4 का क्यूब, ऐसा 4 का क्यूब इंटू क्या हो जाएगा टू बाय थ्री इंटू इसका क्या कर सकते हैं सर, ये तो पावर माइनस में चल रही है तो पावर माइनस का मतलब इसको लिख सकते हैं हम वन अपॉन टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, और इसका क्या कर सकते हैं सर, ये तो हो गया एक, क्यों एक हो गया, क्योंकि किसी भी संख्या की पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू एक होती है, ये तो खत्म हो गया। अब क्या चल रहा है, अब बाहर चल रही है एक पावर कितनी टू, यही था वन बाई टू। अब क्या किया जाए सर, अब कट कर दिया जाए, कैसे? ये तीन से तीन कट जाएगा, क्या बचेगा? फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर मतलब सिक्सटीन इंटू ये कितना हो जाएगा? वन अपॉन टू का स्क्वायर मतलब फोर, और बाहर क्या चल रहा है? वन बाई टू। यही था। यदि अब और काटा जाए तो देखो चार से कट जाएगा, चार बार सोलह, कुछ और बच रहा है? नहीं बच रहा। क्या बच रहा है? फोर की पावर वन बाई टू, और हम फोर को ही लिख सकते हैं क्या? टू का स्क्वायर, और इंटू हो जाएगा वन बाई टू, तो टू से टू खत्म, क्या आएगा आंसर? टू आएगा। कितना आएगा? टू आएगा। तो बना पा रहे हैं हम, ये आसान से होते हैं, बहुत सिंपल सी चीजें हैं। तो चलिए चलते हैं आगे, बढ़ाते हैं सेशन को और आगे। तो देखिए इसे बनाया जाए, इसके लिए थोड़ा सा थोड़ा सा कोशिश कीजिए, बन जाएगा, टफ नहीं है, बहुत सिंपल है, ठीक है ना। कोशिश करेंगे जरूर बनेगा। बनाइए फटाफट, क्या आएगा, लगाइए लॉजिक, क्या लॉजिक है।